करने की शॉपिंग करने की शौक बहुत है, लेकिन तहजीब नहीं है बिल्कुल भी। घर से जा रही हैं तो अपना कैरी बैग लेकर नहीं जाना चाहिए था। कोई भी ऐसा थैला, कैरी बैग, कोई भी बड़ा सा ऐसा नहीं होना चाहिए था जिसमें सारा सामान आराम से भर कर ले आएँ। इन्वायरमेंट को ख़राब करने का कोई भी मौका छोड़ते नहीं है ये पूरी की पूरी फैमिली, फिर चाहे वो भाभी हो, भैया हो, चाहे फिर ये चालू अपी क्यों ना हो। इतने सारे कैरी बैग है, हर किसी के हाथ में एक एक दो दो तीन तीन चार चार पैकेट उठा कर लेकर आ गए। लेकिन मजाल जो घर से कोई वो ट्रॉली वाले कैरी बैग भी आते हैं जो आजकल सब्जियों के लिए आ गए हैं लेडीज़ों की हेल्प करने के लिए, जिससे कि उसमें भर लो और उसको स्ट्रॉल करके कहीं पर भी स्ट्रॉलर की तरह से ले जाओ। पर इतनी अकल इनमें कहाँ से आएगी गंवारों में। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। शॉपिंग करके बाहर निकली हैं तो किसी और की गाड़ी खोलने की कोशिश कर रही है खाला, और चुपचाप देख रही है, कह रही है नहीं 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 देखने दो, करने दो, करने दो। उसकी बेटी कह रही है ना ये हमारी गाड़ी थोड़ी ना है, अब काली गाड़ी काली गाड़ी है, नहीं उन्होंने ध्यान दिया कौन सा मॉडल है कौन सा नहीं है। तो देखो उनकी इस कारनामे को भी रिकॉर्ड करके दिखाया है। और देख लो जो सामान आया है उसमें मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी का फ्रूट्स ही हैं, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, बस यही होंगे। क्यों? क्योंकि जो लेकर आई है ना वहाँ से कुछ भी नहीं लेकर आई है, वहाँ से सिर्फ एक थैला है जिस थैले में जो थोड़ा बहुत सामान निकला है खाने पीने का, यानी कि एक ओरियो का बिस्किट निकाल के बहुत बड़ा एहसान कर दिया उस लड़की को देकर, एक छोटा सा बिस्किट का पैकेट जिसको वो अपने साथ भी नहीं लेकर गई थी। कहती है खाला से तुम क्या खा रही हो, तो डॉक्टर खाला पान खा रही हूँ। और पान नहीं, वो गुटखा भी खाते हैं, क्योंकि मुदाहा में लेडीज़ जेंट्स दोनों लोग ही गुटखा खाते हैं और एक दूसरे से मांगते भी हैं। इनकी हेल्पर जो है ना वो तो परमानेंट मांगती है और वो फ़नी से मांग कर भी खाती है और फ़नी उनसे भी मांगते हैं, तो उनका आपस में भी हमने ये लेन देन देखा है। और आप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो इनकी छोटी वाली खाला है यानी कि खाजा खाला, उनके दांत बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, वो नहीं खाते हैं क्योंकि वो अपने हस्बैंड के साथ रहती हैं और जहाँ तक ऐसा हमें लगता है कि उनके हस्बैंड को ऐसी सारी चीज़ें पसंद भी नहीं है, इसीलिए वो अपने बच्चों को, अपनी बच्ची को अपने पास रखते हैं। और इसलिए उस बच्ची की परवरिश देख लो और इनकी परवरिश देख लो, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हालांकि मजाक उड़ा रही थी, वो भी शामिल थी उन सारी चीज़ों में, लेकिन क्या ही कह सकते हैं, जब अपने से बड़े जब ऐसी हरकतें करें तो फिर छोटों से क्या उम्मीद लगाई जा सकती है। और डॉक्टर खाला के दांत अगर देखेंगे तो उनके टोटल ऐसे हैं जैसे गुटखा खाने वालों के दांत होते हैं ना, या पान खाने वाले के रेगुलर बेसिस पर पान खाने वाले, क्योंकि उसमें भी तंबाकू ही होता है। क्योंकि मेरी बुआएँ खाती थी, जो बड़ी वाली बुआ थी, अब वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन वो खाती थी, तो मैंने उनको देखा था वो किस तरह से पान लगा कर खाती थी। मेरी परदादी जो थी ना वो खाती थी, पर मेरी दादी नहीं खाती, बाकी हमारे घर में कोई नहीं खाता। मेरी जो परदादी थी ना वो खाती थी और वो मुझे बहुत अच्छी तरीके से याद है। तो वो ऐसे जो मतलब छालियाँ होती थी ना उसको वो थोड़ा थोड़ा और बारीक कुटवा लेती थी, क्योंकि उनके दांत थोड़े कम हो गए थे। छालियाँ मतलब सुपारी, देखो पान में सुपारी डलती है, पान में तंबाकू डलता है, चूना डलता है और उसके बाद उसको खाया जाता है, और वो दोनों तीनों चीज़ें ही सेहत के लिए ख़राब होती हैं। अगर देखेंगे ना तो डॉक्टर खाला जो ना उनके दांत पूरे तरह से ख़राब हैं और अगर नाजा खाला के देखेंगे तो उनके दांत साफ़ हैं। जितनी भी गलत चीज़ें हैं ना, सब गलत चीज़ें प्रमोट करते हैं, सब गलत चीज़ें दिखाते हैं। ऐसे इन्फ्लुएंसर हैं ये, ऐसी चीज़ें दिखा दिखा के ख़राब करते हैं। जैसे इनके पति ने कह दिया ना, हाँ मैं गुटखा किंग हूँ, हाँ मैं गुटखा खाता हूँ, हाँ तो भाई खा खा के तुमने अपना ये हाल तो बना लिया, यही तुम खाना सिखाओ नए बच्चों को भी। दांत क्लीन करा दिया, अभी कौन सा खाना छोड़ दिया है। खरबूजे को कह रही है चिमड़ी चिमड़ी, ये तो सिर्फ वहीं मिलता है, पता नहीं कौन सी जगह का नाम लेके, चिमड़ी लाइक रियली इनको मश्क मिलन कहते हैं, इतना भी नहीं पता कौन सी दुनिया में जीते हो यार तुम। और नहीं अगर वो इंग्लिश में बोला जाता तो खरबूजा बोल सकते थे ना, सारी दुनिया इसको खरबूजे के नाम से जानती है। पूरी दुनिया में घूम आई है, पूरा दुनिया भर के फ्रूट्स ले आई है, लेकिन नहीं लेकर आई है तो कस्टर्ड पाउडर नहीं लाई जिससे कस्टर्ड बनना था। वाह चालू अपी वाह। अब देखो पैकेट उठाते उठाते अम्मी को आम दिख गए तो सब हंस रहे हैं, मुंह पे हाथ रख रखे, दिख गए अम्मी को, दिख गए अम्मी को, दिख गए। अरे भाई वो अम्मी है या बच्चा है या रू बेबी है कि वो जिद करेगा कि नहीं मुझे तो आम ही खाने, नहीं मुझे तो आम ही खाना है। यार हद होती है, हर चीज़ को ये इतना बड़ा क्यों बना देते हैं जबकि वो इतनी छोटी सी चीज़ होती है। Amma कह रही है आम खाने के लिए तो मैं दसवीं मंजिल पे भी चले जाऊँ। वाह Amma, क्लैपिंग है आपके लिए। जो हमने काम बताया था, जो हमने शुरुआत में आपको नहीं बताया था और आपको उल्लू बनाया था, वो हम लेने के लिए गए थे डब्बे, जिससे कि हम मसाले डब्बे में रखे हैं, जिसका डब्बे का पुराण हम पूरा बता चुके हैं कि दुनिया भर के डब्बे डब्बे खरीदे यहाँ के किचन के लिए, अम्मी की किचन के लिए, मुदा के किचन के लिए, लेकिन इसका डब्बा पुराण जो है ना वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब तो डब्बा कहना बंद करो, अब तो बहुत सारे लोगों ने डब्बा कहना बंद कर दिया है, क्योंकि हमने तो चालू अप्पी कहना शुरू कर दिया है ना, तो बाकी लोगों ने भी चालू अप्पी कहना शुरू कर दिया है। फ्रूट्स लेकर आए हैं और देखो थर्माकोल की प्लेट में अलग अलग सेक्शन में सबको बना कर दे दिए हैं। भाई एक बात बताओ, बड़ी बड़ी दो या तीन थालियों में अगर फ्रूट्स कट जाते और वो टूथपिक से या फोक से खाए जाते तो उसमें कोई बुराई थी क्या? वो होता है तरीका खाने का, लेकिन इनके यहाँ तो कुछ अलग ही तरीका है। इनके यहाँ जो है ना इन्वायरमेंट को ख़राब करने के जितने भी तरीके हैं ना वो सारे इस फैमिली से सीख लो। मतलब घर में बर्तन नहीं होते इनके और फिर भी इतना फैलावा नज़र आता है कि पूरी किचन इनकी फैली हुई होती है, उसके बावजूद भी इनके यहाँ खाने के लिए बर्तन नहीं होते। थर्माकोल की कटोरी, थर्माकोल की प्लेटें, थर्माकोल के बर्तन यूज़ में आते हैं। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि वो जो लड़की थी सहर, वो कटोरी से पानी पी रही थी, तो कही तुम क्या खा रही हो किचन में, तो वो थर्माकोल की कटोरी थी जो दोना बोलते हैं जिसको, उसमें वो पानी पी रही थी। और अभी एक और हम आपको सबूत देंगे कि वो थर्माकोल का कौन सा बर्तन है जो यूज़ कर रही थी। अभी जो ये फ्रूट की चाट लगा दी है ना सारी प्लेटों में, ये भी सारी थर्माकोल की ही हैं। तो मतलब पूरे के पूरे पैकेट उठा लाते हैं और रमज़ान निकलने के बावजूद भी बर्तन धोने के मारे, मतलब बर्तन ना धोने पड़े इस वजह से, और उठा के सारे। अब देखो जो भी काम हो रहा है ना घर में, झाड़ू पोछा बर्तन कटका, अब आप उसकी व्लॉगिंग में एक बार भी ये नहीं देख रहे कि कोई काम वाली इनके यहाँ लगी हुई है। वो सारा काम कौन कर रहा है, डॉटर खाला कर रही हैं, खाना बनाने से लेकर बर्तन धोने तक भी और सफाई तक भी। चूड़ी का पुराण शुरू हो गया। चूड़ी का पुराण से ही तो हमें पता चला है कि फ़नी जो है गाड़ी में बैठ चुका है ट्रेन में और वापस आ रहा है। दो तीन दिन में ही, तीसरा दिन मुश्किल से वो वहाँ पे रुका है और भाग रहा है वहाँ से।
कहती है चूड़ी देखो, ये हमारी वहाँ की चूड़ी है, पड़ोसी देश की चूड़ियाँ दिखा रही है और कह रही है देखो हमारी वहाँ की चूड़ियाँ, कहती है हमारे लिए मंगा दो, हम साइज़ दे देंगे। और वो बैठ गया वहाँ से, तो जब वो बैठ गया तो उससे समझ में आ गया कि फ़नी को कह रही है ये बैठ गया, मतलब ट्रेन में बैठ गया है कि नहीं बैठ गया है। मतलब अभी इसी व्लॉग में कह रही है कि परसों वो गए हैं और वो ट्रेन में बैठ चुके हैं। तो सोच कर देखो वो सिर्फ वहाँ पर दो दिन रुका है, इतना कैड़ा डंडा, वाह। को दो दिन वहाँ पर रुकने नहीं दिया अपने माँ बाप के साथ, उनको रुकना पड़ता, बजाय खुद जाती वहाँ पर उनकी तैयारी कराती, उनके साथ टाइम स्पेंड करती, उसको टाइम स्पेंड करने देती अपने पेरेंट्स के साथ, उसको दो दिन में ही वहाँ से भगा लिया। मतलब इसीलिए पूछ बनाकर उस लड़के को साथ में भेजा था जिससे कि वहाँ ज़्यादा दिन ना रुके रहे, कहीं ऐसा ना हो दिमाग घूम जाए, बातों में आ जाए, कुछ और हो जाए। मतलब इतना डर, रियली इतना डर उसको कि उसको अपने उसके पेरेंट्स के साथ रहने भी नहीं दिया जा रहा, जबकि वो हज पर जा रहे हैं, जबकि वो कुछ दिन में ही वहाँ से निकल जाएंगे, तो उनको वो टाइम उनके साथ बिताना ज़्यादा ज़रूरी था। क्योंकि वो ट्रेन में बैठ चुका है इसलिए इतनी खिली खिली फिर रही है ये। जिस दिन गई थी तो उतना तो रोना पीटना मचाया हुआ था, लेकिन अब पता चल गया ना ट्रेन में बैठ गया तो बैठ गया, तो इसका मतलब अब तो आ ही जाएगा, यानी कि अपने माँ बाप के पास नहीं है। तो देखो कितनी चैन की सांस ली है इस चालू चतुर चालाक औरत ने कि कितनी खिल खिल के फिर रही है, कितनी उड़ी उड़ी फिर रही है। मतलब मैं समोसे बनाऊंगी, मैं कस्टर्ड बनाऊंगी, मैं ये बनाऊंगी, दांत फाड़ रही है। और जिस दिन वो गया था कैसे इसने जो है ना टसवे बहा के किस तरह से मनहूसियत फैलाई हुई थी रो रो कर। जैसे कि हमेशा ही अपने व्लॉग में कहती है कोई शांत हो जाता था क्या मनहूसियत फैलाई हुई है, तो सबसे ज़्यादा तो रो रो के तुमने मनहूसियत फैलाई है। घर से बाहर कोई बंदा जा रहा है, अपना शौहर जा रहा है, उसको इस तरह से ऐसे विदा करते हैं, और वो तो अपने पेरेंट्स के पास ही तो जा रहा है, उसमें कौन सी बड़ी बात हो गई। इसको लगा चाट मसाला ऊपर से आया भाभी के यहाँ से, कह रही नहीं भाभी के यहाँ से ना, पिज़्ज़ा ने जब बताया ना कि ऊपर से आया है सेवन फ्लोर से, कह रही अच्छा वहाँ से आया है सेवन फ्लोर से, मतलब ये बता रही है कि भाभी के यहाँ से नहीं आया, मेरे ही घर से चुरा कर लेकर आई है, मतलब उठा कर लेकर आई है। मैं नीचे रहती हूँ तो पूरे घर की दिवाली मना कर रखते हो, पूरे घर की लाइट जला कर रख रखी है, और फनी नहीं है तो पूरे घर पर कब्जा कर रखा है। वाह भाई एक काम करो, इसके घर को अपने नाम लिखवा लो। जब तुम घर में रहते हो तो कहीं ऐसा ना हो इसको ये भी डर हो कि तुम लोग अपने घर, मेरे घर को अपने नाम लिखवा लोगे। इतना डर, इतना इतना पैसा कमाने के बावजूद भी एक तरफ तो खुद ही कहती हो मुझे लाइटें बहुत पसंद है, मुझे लाइट बहुत पसंद है, लाइटें जलनी चाहिए, ऐसे जलनी चाहिए, रोशनी होनी चाहिए। और अब जो है ना लाइटें अगर लड़कियों ने जला रखी है, मतलब खुद के लिए व्लॉगिंग के लिए जले तो बहुत अच्छी बात, और अगर लड़कियों ने जला रखी है तो बिल आएगा। वाह चालू अपी। और उसने फारा ने कह भी दिया लाइट तो आपको बहुत अच्छी लगती है, कहती है लेकिन जब जब हम रहते हैं, नहीं बेटा जब ये व्लॉगिंग करती है जब, मतलब उस लड़की ने अच्छे कपड़े पहन लिए शहर ने, तो कह रही रात में इतने फैशन वाले कपड़े, तो तुम्हारे पास तो जितने भी अच्छे कपड़े तुम तब भी तुम बेकार ही लगती हो। अगर उसने कोई भी कपड़े अगर अपने पहन लिए और उसमें अच्छी लग रही है तो उसमें इतना टोकने वाली क्या बात है। ज़मीन पर बैठी हुई है हाथ ऊपर रख के, मतलब उस लड़की को पिज़्ज़ा को इतनी इजाज़त नहीं है कि इसके बेड पर वो बैठ सके।
क्यों ज़मीन पे बैठती है वो? जरा इसका बात का भी जवाब दे दो भाई। ये तुम नहीं बैठने देती हो या वो अपनी मर्जी से ज़मीन पर बैठती है? या नीचे वाले फ्लैट में ज़मीन पर बैठने की आदत डल गई है उसको, तो इसलिए उसको बेड पे बैठने की इजाज़त नहीं है। बेड पे तो सिर्फ लड़के लोग बैठते हैं या फिर मालिक लोग बैठते हैं, जैसे कि तुम इस घर की मालिक हो। और फिर वही चौचले, मतलब इतनी ढीठ और इतनी बदतमीज़ हो चुकी है ना ये कि जानबूझकर ये सारी हरकतें की गई है। पता है कि मुझे भर भर के लोगों ने कमेंट किए इंग्लिश बोलने पर, इंग्लिश बुलवाने पर, उस लड़की के सामने इंग्लिश में बात करने पर, और फिर भी वापस दोहरा रही है उसी चीज़ को। अब इसने ना इसको ये ढीठ पने में आ गई है कि जिस चीज़ के लिए मुझे क्रिटिसाइज़ किया जाएगा उस चीज़ को मैं जानबूझकर दुगना कर कर दिखाऊंगी। नालायक। इस बार हमारा कस्टर्ड नहीं जला है, पिछली बार हमारा जल गया था तो हम इसको रख देते ठंडा होने के लिए। बता रही है, याद दिला रही है कि हमने पिछली बार जला दिया था। काम बिगाड़ना तो तुम्हारा जन्म से अधिकार है, क्योंकि वो तो तुमने सीखा ही नहीं है काम अच्छे से करना। तो गैस गंदी हो रही है फ्रेंड्स, ध्यान मत देना, जब खाना बनता है तो गैस गंदी होती है। तो बहन हाथ जो ये जो मोटे मोटे हाथ है ना, इनसे इनको साफ भी कर लिया करो, क्योंकि ये जो ना हाथ जो है ये अल्लाह ताला ने चलाने के लिए बनाया है, उनको रख कर मोटे करने के लिए नहीं बनाया कि उनको संभाल के रखने के लिए। चूड़ियाँ पहन रखी हैं तो क्या होते, शादीशुदा औरतें चूड़ियाँ पहनती हैं और उसके बावजूद भी घर के सारे काम करती हैं। तो तुम भी थोड़ा सा साफ सुथरा कर लेती हो उसको, एक तरफ तो शूट करती हो, दूसरी तरफ गंदा जो है कैमरे में शूट कर कर दिखाती हो। प्लेट में एक एक करके सामान निकाल लेती हो। तो पुराना धनिया रखा हुआ था, उसमें कीड़े भी पड़े हुए थे बहुत छोटे छोटे से। जैसे इसने पलटा ना उसमें वो धूल मिट्टी सी भी आ गई उसके, क्योंकि उसका नीचे का महीन सा कूड़ा सा रह जाता है ना, वो सारा का सारा गिर गया। हमने देख लिया था उसको जूम करके, तो उसको हटा दिया और फिर फ्रेश धनिया लिया है, फिर उसको डाला है। देख रहे हो उसको, मतलब चीज़ों को रख रख कर भूलते हैं, पुराना करके पुराने करके उसको यूज़ करते हैं। अरे भाई फेंको ना, सामान की अदला बदली करो, किचन की साफ़ सफाई करो, देखो जरा किचन में कौन सा सामान पुराना है उसको निकालो और फेंको। अब तैयारी हो रही है समोसे बनाने की। समोसे की स्टफिंग तैयार हो गई है अपनी पुरानी video देखकर, और समोसे का आटा गूंदने के लिए बैठी है अब। और उसका समोसे का डो नहीं कह रही है उसकी पट्टी बनाने के लिए, या ये कहने के लिए कि उसका समोसा बनाने के लिए, उसको क्या कह रही है, पपड़ी। अरे गंवार, उसको पपड़ी नहीं कहते हैं, उसको डो लगाना कहते हैं, मैदे का डो लगाना समोसे का। और देखो जैसे मैंने कहा था ना पहले कि सारी चीज़ें यूज़ करती है, जब आटा तैयार कर रही थी तो जो इसने मोयन डाला है, यानी कि घी या रिफाइंड जो भी कुछ डाला है, वो थर्माकोल की कटोरी यानी कि दोना है जिसमें से इसने पलट के डाला है। मतलब इनके घर में स्टील के बर्तन नहीं है कि यूज़ करने के लिए, कांच के बर्तन नहीं है कि यूज़ करने के लिए। मतलब टोटल अब ग्लास छोड़ो, ग्लास तो खैर है ही नहीं, वो पानी भी कटोरी से पी रही थी, यानी कि दोने से पी रही थी वो शहर लड़की जिसको ये कहती है कि किचन में क्या खा रही हो, तो वो उससे पानी पी रही थी। कहती हमने ग्लास ढूंढा, हमें ग्लास मिला नहीं तो हम इससे पानी पी रहे थे। उसी कटोरी में, ऐसे ही कटोरी में, यानी कि दोनों में ही ये घी लेकर आई है, उसमें से घी पलटा है। ऐसे में बिरयानी खाते हैं, ऐसे में फ्रूट्स खाते हैं, सब चीज़ ये थर्माकोल के उसमें खाते हैं ताकि धोने से बच जाए। इतने कामचोर लोग हैं ये। स्टफिंग में हरा धनिया डाल दिया, कहती इससे आती है खूबसूरती। रियली खूबसूरती से थोड़ी सी सफाई करके भी दिखा दो हमें किचन की, जो किचन इतना गंदा कर रखा है ना उसको थोड़ा सा सफाई करके भी दिखा दो, उसकी खूबसूरती भी दिखा दो हमें। कह रही है आटे में अजवाइन को ऐसे घिस के डालते हैं, घिस के नहीं कहते उसको, मसल कर कहते हैं, हाथों से हथेली के बीच में मसल कर डालते हैं।
थोड़ा तो सीख लो। अब समोसे बने नहीं हैं, वो कहावत है ना, गांव बसा नहीं है लुटेरे पहले आ गए हैं। मतलब समोसे बनने की तैयारी हो रही है और ये पता नहीं है कि चालू अपी बना रही हैं तो वो सही से बनेंगे या नहीं बनेंगे, लेकिन झगड़े पहले होते हैं, मुझे पहले चाहिए, सबसे पहले मुझे चाहिए, सबसे पहले मुझे चाहिए। मतलब जनाब टू पॉइंट ओ और खाला दोनों झगड़ा कर रही है कि मुझे पहले चाहिए। भाई छोटे बच्चे हो क्या? कह रही है तुम दोनों लड़ते रहो, तुम दोनों से पहले मेरा ग्राहक तैयार है। ग्राहक मतलब खाल Amma कह रही हैं कि मैं पैसे से तुम्हें देकर, Amma जिनके पास पैसे नहीं होते, Amma देने के लिए तुमसे पैसे मांगती हैं, वो तुम्हें समोसे के लिए पैसे देंगी, Amma देंगी? रियली यार हद है यार झूठ बोलने की, कंटेंट बनाने की। मतलब हथेली पे सरसों कैसे जमाते हैं ना, इस फैमिली से पूछो। कहती है रेट लगाओ मेरे समोसे के, मैं the great मैं बना रही हूँ ना, मतलब अपने आप को इतनी बड़ी महान एक्ट्रेस सेलिब्रिटी पता नहीं क्या समझ रही है कि मेरा हाथ लग रहा है तो मेरे हाथ के समोसे हैं तो वो महंगे हो जाएंगे, खरीद कर खाओ मेरे से। वाह, ब्रांड का फ़र्क पड़ता है। ये सबा के समोसे रियली। एक काम करो, अपने रेस्टोरेंट में ना खुद ही काम कर लो, कम से कम एक बंदे की सैलरी बच जाएगी, समोसे बनाना और शुरू कर दो ना, काम भी मिल जाएगा और तुम्हारा जो है पैसा भी कुछ बच जाएगा। और वो जो तुम्हारे ब्रांड के समोसे ना, फिर बेचना पाँच सौ रुपये का एक समोसा वाकई में बिक जाएगा तुम्हारे नाम का, क्योंकि तुम तो ब्रांड हो। और फिर तुम जब वहीं बैठकर बनाओगे अपने रेस्टोरेंट में तो क्या पाँच सौ रुपये का कोई समोसा खरीद कर नहीं खाएगा? आपके जो चमचे हैं, अंधभक्त हैं, वो जाएंगे और क्योंकि हमारी सब आप ही ने बनाया है तो इसलिए वो क्या करेंगे पता है, वो पाँच सौ रुपये का समोसा खरीद कर खाएंगे। अब देखो मतलब बनाने चलिए और बनाना आता नहीं है उसको, जो है ना एक रोटी बनाई है फिर हाफ उसको पोर्शन कर दिया, तो जब उसका कोन बनाते हैं ना समोसे का, उसको इतनी बार रोल कर दिया कि उसको आइसक्रीम का कोन बना दिया रोल करते करते। और खाला हंसे जा रही है, कह रही बहुत अच्छे से रोस्ट कर दिया तुम मुझे, सही है खाला, तुमने कम से कम हमारा वाला काम किया है। मतलब इसको एक समोसा फोल्ड करना नहीं आ रहा, लाइक रियली चौंतीस साल की औरत को समोसा फोल्ड करना नहीं आ रहा। ऐसी तो जो रेडीमेड पट्टी आती है ना उससे इसको फोल्ड करना नहीं आ रहा था। और ये जो सिर्फ एक फ्लिप करो दूसरा फ्लिप करो, उसके अंदर भर दो और उसको ऊपर से पेस्ट कर दो, इतना सा काम करना नहीं आ रहा इसको, सच में रियली। खाला हंसे जा रही है, आइसक्रीम का कौन बनाया, आइसक्रीम का कौन बनाया है। कहती है अम्मी, कहती है इसमें तो स्टफिंग भी नहीं आएगी। सब हंसी मजाक उड़ा रहे हैं। अच्छा है भाई, अब तुम्हें सब समझने लगे कि तुम एक्चुअल में अंदर से कैसी हो और बाहर से कैसी हो। और जितना वो आपस में बोल रहे हैं उसको छेड़ रहे हैं, तो कहती तुम दोनों को क्या लगता है कि मैं किसी लायक नहीं हूँ? यस, आज इन्होंने बिल्कुल सही समझा है कि तुम वाकई में किसी लायक नहीं हो। अब देखो बेलते हुए दिखाया लेकिन फोल्ड करके उनको भरते हुए नहीं दिखाया। वो किसने भरे हैं? खाला ने भरे हैं, क्योंकि इसकी तो बस की ही नहीं है ना कुछ भी, ये एक नहीं बना पा रही थी, बाकी ये इतनी जल्दी कैसे बना लेगी। तो कस्टर्ड में डाल रही है फ्रूट्स काट काट के और समोसे जो है वो स्टफ कर दिए। अब सिर्फ क्या काम रह गया है, यस जो ये हमेशा करती है, सिर्फ करछी हिलाना। अब तेल कढ़ाई में इतना ज़्यादा भर लिया है और उसमें समोसे भी डाल दिए, वो किनारी बहुत ही जरा सी सी बाकी है, अगर उसमें एक समोसा गलती से और डल जाता ना, या फिर वो जो है थोड़ा सा भी अगर खदकी आएगी, गैस तेज करेगी तो वो तेल निकल के बाहर गिर सकता है। देखो जरा कि स्क्रीनशॉट लगाया है। एक बार पहला समोसा डालते हुए बिल्कुल भी नहीं दिखाया, ऑलरेडी प्लेट में तीन समोसे ऑलरेडी हैं, मतलब ऐसे कैसे व्लॉगिंग कर रही हो भाई तुम, कट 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 करके। इसका मतलब ये है कि किसी और ने तल कर वो पहले निकाल दिए हैं और करछी हिलाने के लिए तुम आ गई हो। और फिर कहती है ये देखो कौन आया है। और देखो हर व्लॉगिंग के पर डे में अब रू बेबी नीचे नज़र आ रहा है खेलने के लिए, यानी कि जो उनकी अम्मी है सो कोल्ड हमारी मैडम, वो डेली भेज रही हैं बच्चे को नीचे। अब चलो भाई कुछ तो अच्छा सीखा उन्होंने। जब गर्मा गर्म हम कोई चीज़ तल कर निकालते हैं ना और उसको थर्माकोल की प्लेट पे लाते हैं, तो जो थर्माकोल की प्लेट होती है ना वो लिटरली पिघलती है। और इन लोगों को बिल्कुल नहीं पता कि ये अपनी सेहत के साथ कितना बड़ा खिलवाड़ कर रही हैं। मतलब गर्मा गर्म समोसे जो है वो निकाल कर थर्माकोल की प्लेट में डाल दिए। भाई तुम्हें सर्व करने थे, तुम उन पर सर्व कर लेते, बट एटलीस्ट निकालने के लिए जो गर्मा गर्म तुम निकाल रहे हो वो तो स्टील की या मेलामाइन की प्लेट में निकाल सकते थे ना। ये इतना भी अकल नहीं है आप लोगों को। ये हमारे समोसे तल रहे हैं और ये लड़कियां मेरी मदद कर रही हैं कस्टर्ड को सर्व करने के लिए, और फिर हम सबको चखाएंगे। चलो तो चलो भाई रिव्यू टाइम आ गया। आप सबको दे देकर सबको चेक करा के सबके मुँह पे कैमरा मारेंगे और सबसे पूछेंगे हमारे समोसे कैसे बने, और सबको तो एक ही जवाब देना, बहुत अच्छे बने हैं, बहुत अच्छे बने हैं, चलो भी बहुत अच्छे बने, चलो भी बहुत अच्छे बने, चलो भी अमेजिंग बने हैं। बस यही तो पूछना था और यही जवाब आना था, तो सो यही जवाब आ भी गया। अम्मी आपने खाना, अम्मी इतनी सी पपड़ी मिल जाएगी, और अम्मी ने समोसे खा लिए। अम्मी मैंगो नहीं खा सकती कैलोरी की वजह से, लेकिन कैलोरी कम होती है ना समोसे में फ्रेंड्स। फ्रेंड्स समोसे तो डाइट में आते हैं तो समोसे खा सकते हैं। और मैंने ये क्या देखा भाई, पहली बार इतने टाइम में मैंने डॉक्टर खाला को नीचे ज़मीन पर आलती पालती लगाकर बैठे हुए देखा, जबकि उनको घुटने मोड़कर बैठने के लिए मना किया गया है। इसीलिए तो वो रमज़ान में भी ऊपर बैठती थी अपने उनके पापा के साथ, यानी कि जब वो ऊपर बैठते थे और उनकी अम्मी जो है मैडम की, उनको भी घुटनों में प्रॉब्लम है तो वो भी ऊपर बैठती थी और बाकी की सारी मंडली जो है वो नीचे बैठती थी। लेकिन डॉक्टर खाला को आपने नीचे देखा तो भी वो सोफे पर बैठ कर रोज़ा खोलती थी या कुर्सी पर बैठ कर रोज़ा खोलती थी, लेकिन आज घुटने मोड़कर नीचे बैठ गई। घुटने ठीक हो गए हैं या फिर उनको ये बोल दिया गया है कि नहीं नीचे बैठो। और अम्मी Amma को देते देते कहती है Amma लाओ पैसे दो, तो Amma कहती है मैं पाँच रुपए दूंगी। <laughs> Amma ने तो हद कर दी। देखा ये है तुम्हारा वैल्यू, ये है तुम्हारी औकात, सिर्फ पाँच रुपए का समोसा। यानी कि मार्केट से आजकल जो समोसा दस रुपए का आ रहा है, मरे से मरे रेट का दस रुपए का समोसा आ रहा है, और महंगे से महंगा तीस या चालीस रुपए का समोसा आ रहा है, वो तुम्हारी औकात सिर्फ पाँच रुपए की है। अब बारी आ जाती है कस्टर्ड देने की, तो कहते हैं अच्छा ये हम तीनों का कस्टर्ड है, हम दोनों का कस्टर्ड है। कहती है और क्या हम तीनों का है, मतलब अपने ऊपर हाथ लगा के कहती है चलो पे हम तीनों का है। कहती है अच्छा हम तो सोचे थे हमारे अकेले के लिए, मतलब देखो शुगर फ्री भी है तो फिर भी अम्मी जो है इतना बड़ा कटोरा भर के अकेली खाएंगी इस फ्रूट कस्टर्ड को। देख रहे हो ये इनकी डाइट है। कह रही है ये दो लोगों का है, कह रही है तीन का है। ओ my God. और फिर तो अम्मी का मुंह देखने लायक था, ऐसी शेप थी ना। चालू अपी ने तो नहीं बनाया समोसे, तले भले ही होंगे खड़े होके, वो भी करछी थोड़ी बहुत देर के लिए हिला के, बट स्टफिंग नहीं भरी है बिल्कुल भी। कह रही है पिज़्ज़ा खा लो, कहती नहीं मैं नहीं खाऊंगी। तो देखो पिज़्ज़ा डाइट कर रही है तो वो इसलिए नहीं खा रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो जो कर रही है उससे वो बच सकती है। सारे लोग यहाँ पे इन्वॉल्व है, सारे लोग यहाँ पर बैठकर चहल पहल मचा रहे हैं, बोल रहे हैं, मजाक मस्ती कर रहे हैं, छेड़खानी कर रहे हैं। लेकिन इसके लिए तो फिर मैं वही कहावत कहूँगी जो मैंने पिछले पॉडकास्ट में बोले थे, मस्त राम मस्ती में, आग लगे बस्ती में। तो वो उसको उससे कोई लेना देना नहीं है। क्या किसी ने ये जानने की कोशिश की कि वो मोबाइल में क्या कर रही थी, वो इतनी देर से मोबाइल में क्या कर रही थी? अब उनकी अम्मी को बुरा नहीं लग रहा है कि वो मोबाइल में लगी हुई है, सारे के सारे इन्वॉल्व हो रहे हैं व्लॉगिंग शूट कराने में, उसका कंटेंट शूट करने में, सब मजाक मस्ती कर रहे हैं, छेड़खानी कर रहे हैं, हंस रहे हैं, मौज मस्ती कर रहे हैं, लेकिन नहीं, वो बैठकर वहाँ पर मोबाइल चला रही है। क्यों उसको इजाज़त दी गई कि मोबाइल चलाओ वहाँ पर बैठकर? क्यों उस बच्ची से उसका वाईफाई हटा दिया गया उसके फ़ोन में से, ये कह के कि तुम सुबह से मोबाइल चला रही हो? मतलब एक अपने बच्चों के लिए ऐसे, ये है ये खाला की भी असलियत। इन खाला को जो ना, इनका इतना नहीं होता कि वो जो गरीब माँ, बिना माँ की जो बच्चियाँ हैं, वो जो आई हुई है, वो अगर थोड़ा सा चला लेती है क्योंकि यहाँ वाईफाई लग रहा है तो उसका नेट फास्ट चलता है, अगर वो कुछ देख भी रही है तो उसमें क्या ही बुराई है। वो छुट्टियाँ एंजॉय करने आई है, वो यहाँ पर ऐसे पढ़ने नहीं आई है या ना ही यहाँ कोई पढ़ाई करने के लिए आई है। अगर वो उस टाइम को अगर देख ले वाईफाई से कुछ भी देख रही थी तो उसमें उसका वाईफाई रिमूव कराने की क्या ज़रूरत थी? मुझे तो सुनकर बहुत गुस्सा आया। अब अपनी बेटी पे नज़र क्यों नहीं रखी जा रही, अब अपनी बेटी से क्यों नहीं कहा जा रहा मोबाइल रखो और यहाँ हम सबके साथ इन्वॉल्व हो? क्यों मोबाइल में क्यों चैटिंग कर रही है? कभी देखने की कोशिश की किसके साथ चैटिंग कर रही है, ये क्या मोबाइल में देख रही है? क्योंकि यही एज होती है बच्चों की गलत तरीके से गलत चीज़ों में पड़ जाने की, तो इन पर नज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्यों वो इतने मोबाइल के एडिक्ट है? वो लड़का वो हमेशा टैब में लगा रहता है और ये लड़की हमेशा मोबाइल में लगी रहती है। तो क्या हुआ अगर इसके एग्ज़ाम ओवर हो गए तो क्या इसको आगे की अपनी कुछ पढ़ाई नहीं करनी है? क्या अपना कुछ और प्रैक्टिस नहीं करनी है इसको, या फिर नहीं भी करनी है तो ज़रूरी है इसको मोबाइल में लगना, मोबाइल में कुछ देखना? अगर एक बच्ची के लिए ये रूल है तो बाकी के लिए भी और इसके लिए भी यही रूल फॉलो होना चाहिए। अम्मी कहती हैं एक महीने में खाओ, दो महीने में खाओ, आलस में मत डालो, लेकिन अपने घर में बना के समोसे खाओ। जो अपने घर में अच्छे बन सकते हैं ना, वो बाजार में नहीं हो सकते। हम भी बाजार से खरीद के खाते हैं लेकिन घर के बने हुए ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो अम्मी ये सीखना अपनी बेटी को दो कि वो बाजार का कुछ ना खाए, वो सिर्फ जो भी कुछ खाए घर का बना हुआ खाए। क्यों बार बार बाजार जाती है, क्यों बाजार का खा खा के ये हालत आपकी भी बना दी है और अपनी भी बना दी है उसने। माँ कहती है मैं तो सिर्फ पाँच रुपया दूंगी तो मैं तुम पाँच रुपया लायक ही हो, पाँच रुपया से ज़्यादा तुम्हें नहीं दूंगी मैं, तुम्हारी इतनी औकात है। कहती है Amma वो जमाना बदल गया पाँच रुपये वाला। तो देखो सबसे ज़्यादा जो दिए है ना पैसे, चाहे भले ही ना दिए हो, वो कहावत है ना, गुड़ ना दो गुड़ जैसी मीठी बातें कर लो। तो उस लड़की ने, सहर ने कहा कि मैं थर्टी रुपीज़ दूंगी आपको इस समोसे के लिए। सारा ने कहा मैं ट्वेंटी रुपीज़ दूंगी आपको। अम्मी ने कहा मैं दस रुपये दूंगी तो मैं दस रुपये बोला या पंद्रह रुपये, लेकिन Amma ने तो Amma ने तो सचमुच में औकात दिखा दी, वाकई पाँच रुपये लायक है। अगर इसने भी बनाए हैं ना ये, तो भाई पहली बात तो इसने नहीं बनाए, इसने सिर्फ करछी हिलाई है। ये जो बनाए हैं ये इनकी खाला ने फिल करे हैं सारे के सारे समोसे, तभी वो शेप में है। बहुत अच्छी शेप में तो नहीं है लेकिन फिर भी शेप में है। लेकिन चालू अप्पी तो इतनी शेप भी नहीं दे पाती उनको। जनाब टू पॉइंट ओ कहते हैं जितनी तारीफ उतने पैसे, कहती है हाँ, तो कहता चलो तो मैं पाँच रुपये दूंगा तुम्हें। देखा भाई ने भी तुम्हें औकात दिखा दी, क्योंकि तुम इसी लायक हो। और भाई साहब गिन गिन के बदला तो तुम्हें आने वाले वक्त में ना तुमसे यही लेगा, लिखवा लो मेरे से, मुझे भविष्य दिखाई दे रहा है चालू अप्पी तुम्हारा, क्योंकि वो अब इतना छोटा नहीं रहा है कि तुम्हारे अंडर रहेगा, तुमसे दबेगा, तुम्हारी बातों में जो है लल्लो चप्पो करेगा, नहीं, वो बिंदास बोलेगा जो उसका मन करेगा, क्योंकि वो उसने वही सीखा है उस घर से, बॉयज़ प्रधान, लड़के प्रधान, यानी कि हर चीज़ में तवज्जो लड़के को देना, खोल कर बोलने की भी तवज्जो लड़कों को देना, तो भाई वो उसने वही सीखा है और आगे भी वो वही करेगा। खाला ने दो तीन बार बहुत अच्छे बहुत अच्छे, एक नंबर पास हो, बहुत अच्छे, ठीक है खाला आप आपने कह दिया है तो ये अपने रेस्टोरेंट में आप खुद ही बना लेगी और कम से कम समोसा बनाने वाले की तो सैलरी बचा ही लेगी ना वहाँ पे। और हाँ आप तो खैर फ्री में खा रहे हो सारा घर और Amma पाँच रुपये दे रही है, लेकिन वहाँ पाँच सौ रुपये का एक समोसा बिक जाएगा, क्योंकि ये तो the, the great चालू अप्पी, यानी कि उनकी जो है ना बहुत ही सो कॉल्ड फेवरेट इन्फ्लुएंसर है ना, जो अपने हाथ से बनाएगी तो पाँच सौ रुपये का समोसा तो ख़रीद के खा ही लेगी इनकी इनकी ऑडियंस। पहली बार नाटक किया जा रहा है, ये सचमुच में जाया जा रहा है पता नहीं, लेकिन शूट करा है तो डेफिनेटली भिजवाई देगी कि कस्टर्ड और समोसे जो है ना वो भाभी के यहाँ भिजवाने के लिए लेकर बैठी है कि चलो भाभी के यहाँ पे भी भिजवा देते हैं। चलो भाई अब ये इनका कुछ नया प्रोजेक्ट आने वाला है ना भाई का और भाभी का, तो इससे रिलेटेड इनको जो ना हम साथ साथ है कि फिर से ज़रूरत हो गई है, तो चलो भाई ये Nautanki करना भी ज़रूरी है, ये दिखाना भी ज़रूरी है, हम साथ साथ हैं। अम्मी को नॉर्मल खाना बनाना आता है, अम्मी को ऐसी फैंसी चीज़ें बनानी नहीं आती थी। तो जब हमारा दिल करता था तो हम Amma के यहाँ, हम खाला के यहाँ चले जाते थे या खाला लोग हमारे यहाँ आ जाते थे, हम तभी बनाते थे। और रियली तुम पिछले तीन साल से चार साल से हम तुम्हें देख रहे हैं कि तुम्हारा जब दिल करता है ना तब तुम मुंह उठा के रेस्टोरेंट चले जाते हो और वहाँ से खा कर आ जाती हो। खाला लोग जब आती है ना जब तो तुम सिर्फ कंटेंट के लिए चीज़ें बनाती हो अब घर में, जब से तुम्हारे पास पैसा आया है। और पहले का भाई हम क्या जाने, जब हमने देखा नहीं तो हम क्या बोले उस पर। तो चलिए जो देखते हैं उसी के हिसाब से बोलते हैं, और जो बोलते हैं वो आपको कितना पसंद आया कमेंट में ज़रूर बताइएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा, और हाँ कमेंट ज़रूर कीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़कर और मैं हमेशा रिप्लाई भी करती हूँ। और अपने पॉइंट ऑफ व्यू भी शेयर कीजिएगा कि इस video में और कौन से पॉइंट ऐसे हैं जो मैंने मिस कर दिए हैं और आपको कौन सा पॉइंट ज़्यादा अच्छा लगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।